मैं तो पिछले 24 साल से गालियाँ खा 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 करके गाली प्रूफ हो गया हूँ। मौत का सौदागर किसने कहा था? गंदी नाली का कीड़ा किसने कहा था? तो चुनाव या चुनाव न हो, ये ये लोग मानते हैं कि गालियाँ देने का हक उनका ही है। विपक्ष ने आपको ये कूड़ा कचरा पकड़ा दिया, वो कूड़ा कचरा लेकर के आप हमारे पास पहुँच जाते हैं। मीडिया वाले रिसर्च करें कि भाई सरकार के लिए क्या सवाल पूछने चाहिए, प्रधानमंत्री को क्या सवाल पूछना चाहिए।
नमस्कार, hello and welcome to the Legal Observer. आज बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंटरव्यूज की। लगातार एक के बाद एक प्रधानमंत्री के अब, अब तक कोई 80 से ज़्यादा इंटरव्यूज हो चुके हैं। समूचा विपक्ष जो अब तक उन पर आरोप लगाता रहा था कि प्रधानमंत्री प्रेस से बात नहीं करते हैं, इंटरव्यू नहीं देते हैं, तो प्रधानमंत्री जी ने उनकी सारी शिकायतें दूर कर दी हैं। देश में इस समय बहस गोदी मीडिया, मोदी मीडिया पूरी चल रही है और दो हिस्सों में देश बढ़ चुका है। इस चुनाव का सबसे बड़ा मुद्दा, कोई चाहे जो भी कहे, वो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही बन के उभरे हैं। पूरा डिस्कोर्स, पूरा विमर्श उनके ही इर्द गिर्द घूम रहा है। ठीक है, अपोजिशन ने बहुत सारी बातें की हैं और उनका असर भी पड़ा है। 4 जून को तो खैर वास्तविकता पता चली जाएगी क्या हुआ है। अभी जो ताज़ा इंटरव्यू आज जो उन्होंने दिए हैं, मतलब ताज़ा भी कहना क्योंकि हो सकता है इस वक्त भी वो कहीं इंटरव्यू दे रहे हो, हमें तो थोड़ी देर बाद पता चलेगा। फिलहाल आज जो उन्होंने इंटरव्यू दिए हैं उसमें A N I, A N I को ये दूसरा तीसरा इंटरव्यू है उनका, I A N S India abroad news service, A B P news, news nation, इतनों की ही जानकारी मुझे चल पाई है। हो सकता है कि और भी प्रधानमंत्री जी ने साक्षात्कार या इंटरव्यू दिए हों, इन्वर्टेड कॉमास वाले इंटरव्यू। हम बात कर रहे हैं ANI को दिए हुए उनके इंटरव्यू की। तो ANI को जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है, न्यूज़ एजेंसी है ये, उन्होंने सवाल पूछे प्रधानमंत्री जी से कि इस चुनाव में पर्सनल अटैक को लेकर के, डिस्कोर्स को लेकर इशारा था उनका। पर्सनल अटैक को उन्होंने लेकर कहा कि आप पर भी लोगों ने अटैक किए, आप और आपने भी लोगों को अटैक किया, आपने भी इस तरह की बातें की। तो उन्होंने कहा कि देखो जी, मोदी को तो आदत पड़ गई है, मोदी तो गाली खा रहा है 24 साल से। मेरे तो एक साथी एमपी ने पार्लियामेंट में कैलकुलेट किया तो अब तक 101 बार से ज़्यादा का गिनती उन्होंने बताई हो चुकी है जिसमें लोग मुझे गाली देते हैं। तो अब उनका कहना था कि भाई गाली देने का अधिकार सिर्फ विपक्ष का ही है क्या, हम लोग नहीं दे सकते जवाब? तो ये उनका जस्टिफिकेशन था।
मैं तो पिछले 24 साल से गालियाँ खा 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 करके गाली प्रूफ हो गया हूँ। मौत का सौदागर किसने कहा था? गंदी नाली का कीड़ा किसने कहा था? और मेरे यहाँ तो पार्लियामेंट ने एक दिन हमारे एक साथी ने हिसाब लगाया था, एक सौ एक गालियाँ गिनाई थी। तो चुनाव या चुनाव न हो, ये ये लोग मानते हैं कि गालियाँ देने का हक उनका ही है।
ANI को जो Interview प्रधानमंत्री जी ने दिया, उसकी एक विशेष बात थी कि प्रधानमंत्री जी ने उसमें जुडिशरी को लेकर बड़ी महत्वपूर्ण बात की। उनकी जुडिशरी से जो शिकायत है या अनुरोध है या अपेक्षा है या आशा है, एक्सपेक्टेशन है, उसका उन्होंने जिक्र किया कि भाई जुडिशरी से वो ये अनुरोध करना चाहते हैं कि देश में जो NGOs हैं, स्वयंसेवी संस्थाएं हैं, जो बात करती हैं उन मुद्दों की,
सबसे तो पहले मैं मेरे देश के न्याय तंत्र को प्रार्थना करना चाहता हूँ कि अगर सरकार किसी काम को करने के लिए उसका एक डिजाइन होती है, उसकी एक स्ट्रेटेजी होती है। ऐसी समस्याओं के समाधान के लिए उस स्ट्रेटेजी के तहत काम करना होता था। अब उसके लिए कभी मुझे इंटरनेट बंद करना पड़ा, कोई NGO कोर्ट चला गया और वो बड़ा कोर्ट के अंदर बड़ा इश्यू बन गया। आज समझिए कि भले मैंने कुछ समय के लिए इंटरनेट बंद किया था, लेकिन आज बड़े गर्व के साथ वहाँ के बच्चे कहते हैं कि पाँच साल से इंटरनेट बंद नहीं हुआ है, पाँच साल से हमें सब सुविधाएं मिल रही है। कुछ दिन तकलीफ हुई, लेकिन अच्छे काम के लिए हुई थी। अब वो अदालत के अंदर जब विवादों में चढ़ जाता है तब चीज़ें गड़बड़ा जाती है। तो ऐसे जो NGO हैं जिन्होंने अदालतों के भरोसे लड़ाई लड़ना शुरू किया है, एक तो देश को उनसे बचाना बहुत ज़रूरी है।
प्रधानमंत्री जी के हिसाब से वो NGO जो है उनसे देश को बचाना जरूरी है। जाहिर तौर पर उन्होंने नाम तो किसी का नहीं लिया, लेकिन किसी को भी समझ में आएगा जो ये Interview देखेगा तो वो इशारा उनका था एडीआर जैसी संस्थाओं का जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन लगाते हैं, जो ऐसे मुश्किल सवाल पैदा करते हैं। अब जैसे बताइए, इलेक्टोरल बॉन्ड इतनी अच्छी स्कीम थी प्रधानमंत्री जी के शब्दों के हिसाब से, उसमें जबरदस्ती देश को कंफ्यूजन कर दिया एडीआर ने, इस तरह के लोगों ने। तो उन्होंने बताया कि भाई कश्मीर में देखिए हमने इंटरनेट बंद किया, हमने कुछ कड़े कदम उठाए और मामला NGO ने पहुंचा दिया अदालत में। अदालत में जब जाकर इस पर कंट्रोवर्सी होती है तो फिर मुश्किल हो जाती है। तो वो जस्टिफाई कर रहे थे कि जो चुनाव देखिए कितना अच्छा जम्मू कश्मीर में हुआ, वहाँ के लोग अपने वोटिंग राइट का इस्तेमाल कर रहे हैं और वोटिंग राइट का इस्तेमाल करने का मतलब वो देश की सत्ता को, संविधान को, प्रभुसत्ता को, सॉवरेनिटी को, संप्रभुता को वो रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। यानी कश्मीर भारत का अविभाज्य हिस्सा है, इस पर तो किसी को ऐतराज नहीं है। उसी का जिक्र करते हुए उन्होंने ये अपेक्षा अपनी जताई कि NGOs को एनकरेज जुडिशरी को नहीं करना चाहिए, ये उनका कमेंट था। पहले भी प्रधानमंत्री जी कर चुके हैं, आ, कृष्ण सुदामा का तो जिक्र वो कर ही चुके हैं कि आई जो पीआईएल होती है कि अगर कैमरा लगा होता टीवी कैमरा अदालत में तो आजकल सुप्रीम कोर्ट में फैशन हो गया है। ये उनका कमेंट था कि कृष्ण को भ्रष्टाचारी घोषित कर दिया गया होता। फिर कुछ दिन बाद उनकी राय बदल भी गई थी जब बैलेट पेपर वाला जो वीवीपैट का जो जन निर्णय आया था सुप्रीम कोर्ट से जस्टिस संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता की बेंच से कि भाई बैलेट पेपर की देश को जरूरत नहीं है, और उन्होंने खिंचाई भी की थी एडीआर की। तो जो कमेंट थे वो प्रधानमंत्री जी को बड़े भाए थे, वो मतलब अच्छा लगा उनको कि जुडिशरी ने कहा है। उसके बाद उन्होंने एक घंटे बाद ही उन्होंने बताया था कि ये विपक्ष के मुंह पे तमाचा है, उन संस्थाओं के मुंह पे तमाचा है जो देश की प्रगति में बाधाएं बनती हैं और अदालतों का इस्तेमाल होता है। तो मोटे तौर पे अगर इसको समझें तो कोई भी समझ जाएगा कि प्रधानमंत्री जी की जुडिशरी से एक्सपेक्टेशन क्या है। इन दिनों वैसे भी अमित शाह जी भी कह चुके हैं जब केजरीवाल जी को अंतरिम जमानत मिली थी, संजीव सान्याल जो उनके एडवाइज़र हैं वो तो जुडिशरी में आमूल चूल परिवर्तन की, ढांचागत बदलाव की, रिफॉर्म की, छुट्टियों की, माई लॉर्ड की, ये सारी बातें कह ही चुके हैं। उससे पहले 600 चिट्ठी, 600 वकीलों की चिट्ठी कांड भी आपकी जानकारी में है ही, उसमें कुछ हुआ नहीं था। उनका उसका असर ये हुआ कि कपिल सिब्बल जी जो एक तरीके से अपने जीवन के चरम पर हैं, मतलब कैरियर के जीवन के, वो वापस आ गए मैदान में और बन गए वो एससीबीए के चेयरमैन। आदिश अग्रवाल जी थे जो उस समय फोकल पॉइंट बनने की चेष्टा कर रहे थे। उस चिट्ठी कांड में उन्होंने बताया था कि कैसा होना चाहिए, और मनन कुमार मिश्रा जी भी थे, लेकिन ये अब तो राजनीति है तो चलता ही रहता है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात प्रधानमंत्री जी ने इस साक्षात्कार में कही जो आपके जानने योग्य है। इसकी क्लिप हम छोटी सी आपको दिखाने की चेष्टा करेंगे, बाकी तो इंटरव्यू तमाम सोशल मीडिया पे और चैनलों पे उपलब्ध है, आप गूगल करिए, वैसे भी अपने आप आ ही गया होगा आपके इनबॉक्स में। और जो नब्बे लाख एक करोड़ के करीब व्हाट्सएप ग्रुप बने उनमें तो वो तैर ही रहा है। तो ये एक प्रमुख बात थी। अब ये जो एंकर महोदय थे हमारे जो इंटरव्यू ले रहे थे, अब अभी तो आपको मालूम है कि इस समय बहुत चर्चा चल रही है कि इंटरव्यू कैसे स्क्रिप्ट किए जा रहे हैं, फिक्स किए जा रहे हैं। जो स्थापित मापदंड हैं, पैरामीटर्स हैं मीडिया में साक्षात्कार के, वो इन दिनों सब गड्ढमड से हो गए हैं। और प्रधानमंत्री का, वो भी मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री का, जिन्होंने इस देश को आ, कितने महत्वपूर्ण यूट्यूबर दे दिए हैं, रवीश कुमार, अजीत अंजुम, अभिसार शर्मा, विनोद कापड़ी, साक्षी जोशी और कुछ और नाम, अब भाई किसी का नाम छूट गया हो तो मैं क्षमा चाहूँगा। ये सब मोदी जी की ही वजह से तो है। ये सब मोदी जी को बड़ा आ, इस समय उनका धन्यवाद देते हैं कि आज मोदी जी ना होते, उनकी नीतियाँ ना होती, मीडिया किस तरीके से संचालित हो, मीडिया की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए, जिसका इंटरव्यू में आज भी जिक्र किया मोदी जी ने, तो ये लोग तो अभी नौकरी कर रहे होते। आज ये सब स्वतंत्र रूप से इंटरनेट पे काम कर रहे हैं, अच्छा खासा अपना चला रहे हैं, तो उसका काफ़ी कुछ योगदान, काफ़ी कुछ जो उसका श्रेय है वो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को जाता है। तो उसी Interview में ये एंकर महोदय ने ANI के इन्होंने जिक्र किया वेस्ट बंगाल का और उन्होंने बताया कि साहब वहाँ पर बड़ी कांटे की टक्कर चल रही है। तो प्रधानमंत्री ने उनको बताया कि भाई आप ANI के जो तुम्हारे रिपोर्टर्स हैं उनको जरा वेरीफाई करो, उनको जरा चेक करो। उनका इशारा था कि भाई कहाँ कांटे की टक्कर चल रही है, तो एक तरफा है, वॉक ओवर है, हमारे तो पूरा मतलब रिकॉर्ड तोड़ देंगे हम वेस्ट बंगाल में। तो बेचारा एंकर थोड़ा सहम सा गया, उसको कुछ काउंटर नहीं था।
मोदी जी, बंगाल में भी ताबड़तोड़ एक टक्कर की लड़ाई चल रही है, आपके भी बहुत कैंपेनिंग वहाँ पे आपने की है और अभी आप शायद फिर जाने वाले हैं बंगाल। क्या लगता है आपके प्रोस्पेक्ट्स कैसे रहेंगे बंगाल में?
एक तो मुझे लगता है कि ANI के जो फुट सोल्जर्स हैं, एक बार उनको वेरीफाई करना दे, कर देना चाहिए कि वो कहाँ से रिपोर्टिंग आपको भेजते हैं। बंगाल के चुनाव में टीएमसी पार्टी अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है।
उससे पहले उसने सवाल पूछा कि साहब वो वेस्ट बंगाल में भी अदालत का निर्णय आया हाई कोर्ट का, जिसने ओबीसी का रिजर्वेशन सारा कैंसिल कर दिया है और राज्य सरकार तो कह रही है नहीं ममता बनर्जी कि हम कोर्ट के भी जजमेंट नहीं मानेंगी। अब ये था सवाल प्रधानमंत्री जी की रुचि का, यहाँ पर बिल्कुल सही था उनको, ये क्यों एकदम सही था। तो उन्होंने उसका जवाब दिया, बताया कि भाई यही तो मैं कह रहा हूँ कि ये लोग रातों रात मुसलमानों के तुष्टिकरण की बात करते हैं और इन्होंने आ, मुसलमानों की इतनी जातियों को ओबीसी में कन्वर्ट कर दिया और ओबीसी का हक मार लिया। और इस पर अब हाई कोर्ट ने बिल्कुल कंफर्म कर दिया। अब तो अदालत ने बोल दिया, हाई कोर्ट को ही बोल रहे हैं कि बोल दिया उन्होंने हाई कोर्ट ने कि देखिए बिल्कुल क्लियर। लेकिन ये एंकर महोदय यहाँ पर ये भूल गए कि इसके बाद एक प्रश्न बनता था कि उसी हाई कोर्ट का वेस्ट बंगाल के अगर हम इलेक्शन की बात कर रहे हैं तो दो महत्वपूर्ण बातें थी। एक महत्वपूर्ण बात कि हाई कोर्ट ऑफ कैलकाटा ने बड़ी महत्वपूर्ण, बड़ी तीखी टिप्पणी की है भारतीय जनता पार्टी के चुनावी कैंपेन को लेकर, उनके पोस्टर वार को लेकर, जो उनका कंटेंट है एडवर्टीजमेंट का, जिसको निचली मतलब हाई कोर्ट ने भी खारिज कर दिया, डबल बेंच ने भी खारिज कर दिया और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी खारिज कर दिया। और वो निर्णय आज ही आया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इसमें हस्तक्षेप नहीं देंगे, मतलब कल आया था, तो आज के अखबारों में उसकी, आज के उसमें छपी है उसकी खबर, और वो महत्वपूर्ण था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये बिल्कुल हम दखल देने योग्य नहीं है, जो हाई कोर्ट ने कहा है बिल्कुल ठीक है, आपने जो एडवर्टीजमेंट बनाए हैं सनातन विरोधी टाइप के एडवर्टीजमेंट है, ममता बनर्जी पे, टीएमसी पे जो व्यक्तिगत आक्षेप है, टिप्पणी है, वो फिर रिलीजियस लाइंस पर पोलराइजेशन का विभाजनकारी सीधा सीधा इसमें नजर आता है और पर्सनल आक्षेप, पर्सनल अटैक मतलब डेरोगेटरी है, डिस्पर्जिंग है, ये तो सुप्रीम कोर्ट के कमेंट है। और उन्होंने कहा कि हमें हैरानी है कि चुनाव आयोग कहाँ है, कहाँ सो रहा है, क्या कर रहा है चुनाव आयोग, है भी कि नहीं है, उसने कुछ नहीं किया, उसके कानों पे जू नहीं रहेंगी, उसकी आंखें बंद थी। हाई कोर्ट ने बहुत तीखी टिप्पणियां इस पर की, इसका कोई जिक्र ANI वाले सज्जन ने नहीं किया, पता ही नहीं उनको कि हाई कोर्ट ने ऐसा कुछ कहा, उन्हें वही पता था ओबीसी वाला, तो कन्वीनियंटली भूल गए होंगे, हो जाता, गर्मी भी तो बहुत ज़्यादा है ना। जो यहाँ पर एक स्वाभाविक क्वेश्चन था वेस्ट बंगाल के कंटेक्स्ट में, जो ये अपने एंकर महोदय या तो भूल गए होंगे या उनके सिलेबस में नहीं होगा, या भाई नौकरी तो करनी है ना आखिर में, कौन पंगे लेगा, किसकी हिम्मत है, किसकी जरूरत है, तो जो भी कहिए, लेकिन सवाल वो आपके जानने के लिए जरूरी है। वो ये था कि उसी हाई कोर्ट ऑफ कैलकाटा ने वहाँ जो एक उम्मीदवार हैं तमलुक, जिसमें अभी एक तारीख को वोट पड़ना है, अभिजीत गंगोपाध्याय गांगुली साहब, ये judge थे हाई कोर्ट के, कलकत्ता हाई कोर्ट के, और ये छोड़ करके कूद गए थे इसमें, उन पर एक दिन का प्रतिबंध लगा। इस पूरे चुनाव में इकलौते उम्मीदवार हैं ये जिन पर प्रतिबंध लगा, जिन पर चुनाव आयोग ने कहा, स्थापित कर दिया, जिनको सर्टिफिकेट मिल गया कि इन्होंने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन किया। और इनकी टिप्पणी कितनी गंदी, निकृष्ट, निंदनीय थी कि ममता बनर्जी का रेट पूछ रहे हैं, मुख्यमंत्री का महिला है, दस लाख रुपए आपका रेट है, ये टिप्पणी बोलने में भी शर्म आती है। लेकिन ये उसकी कहीं चर्चा नहीं है, किसी मीडिया में चर्चा नहीं है। हाई कोर्ट ने जैसे ये निर्णय दिया ही नहीं, जैसे ये घटना हुई ही नहीं, उल्लेखनीय नहीं है। ये है प्रभाव। और उन्होंने बताया प्रधानमंत्री जी ने कि जब इन्होंने थोड़ा सवाल पूछा कि भाई इस तरह का आरोप लगा रहा है विपक्ष के ईडी, सीबीआई और एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है, पर्सनल अटैक हो, तो उन्होंने कहा कि ये तुम विपक्ष का कूड़ा लेके हमारे पास आ गए, विपक्ष तुम्हारे हाथ में थमा देता है तुमको, तो यानी मीडिया को उन्हें पता होना चाहिए कि प्रधानमंत्री से, सरकार से सवाल कैसे पूछे जाने चाहिए, कौन सी चीज़ एडिट करनी है, कौन सी चीज़ फिल्टर करनी है, ये भी उन्होंने बताया। और उन्होंने कहा कि तो विपक्ष से पूछना है तुम्हें, उनसे पहले पूछो। सही बात है।
जो कूड़ा कचरा फेंक रहा है उसको पूछो ना भाई, तुम ये जो कह रहे हो इसका सबूत क्या है, कानून नियम क्या है, उसको पूछो ना, उसकी आपकी हिम्मत नहीं है। लेकिन वो जो कूड़ा कचरा फेंकते हैं वो कूड़ा कचरा लेकर के आप मेरे यहाँ आते हैं, ये ठीक है।
रहा है कि ईडी, आईटी, सीबीआई इसका इस्तेमाल किया जा रहा है विरोधियों को दबाने के लिए।
मेरा मीडिया को सवाल है कि विपक्ष ने आपको ये कूड़ा कचरा पकड़ा दिया, वो कूड़ा कचरा लेकर के आप हमारे पास पहुंच जाते हैं। मीडिया वाले रिसर्च करें कि भाई सरकार के लिए क्या सवाल पूछने चाहिए, प्रधानमंत्री को क्या सवाल पूछना चाहिए। मैं फिर कहता हूं, जो लोग ये कूड़ा कचरा फेंक रहे हैं उनको पूछो ये तुम कहाँ से लाए हो, उनसे बात करो भाई। आप उनसे तो कुछ पूछते नहीं हो, और इसलिए मैं समझता हूं कि ये चर्चाएं उनके साथ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा।
तो ये है जो बदलते वक्त में जो तमाम सारी चीज़ें बदल रही हैं, निष्ठाएं, आस्थाएं, मान्यताएं, परिभाषाएं, नैतिकता की भी और दुनियादारी की भी, समझदारी की भी, उसी में मीडिया भी शामिल है। तो मीडिया की भी जो मापदंड हैं, पैरामीटर्स हैं, वो जाहिर है समाज के साथ ही तो बदलेंगे और लोकतंत्र की भी जो परिभाषाएं हैं उसे बदलने की तो चेष्टा हो ही रही है, है ना। तो ये जानना आपके लिए ज़रूरी था। आ, आप चाहें तो ये पूरा Interview हम तो पूरा नहीं दिखा सकते, जितनी क्लिप संभव थी उतनी हमने आपको झलकी दिखा दी है। आप इसमें ज्ञान लेना चाहें जो कि आवश्यक है तो किसी भी YouTube पर डाल कर देखिए, आपको मिल जाएगा। बाकी इंटरव्यूज़ पे फिर हम चर्चा करेंगे, तो बने रहिए लीगल ऑब्जर्वर के साथ। हम कोशिश करेंगे कि आपको ऑब्जेक्टिविटी के साथ, बिना किसी प्रेजुडाइज के साथ सही बातें आप तक पहुंचा सकें। हमारा प्रयास यदि आपको पसंद आ रहा हो तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करें। नमस्कार।